सो गाइज, अगर आप अपनी छोटी फैमिली के लिए सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट SUV की तलाश में हैं तो Tata punch से आपके लिए कुछ भी अच्छा ऑप्शन नहीं हो सकता है, क्योंकि एक तो इस गाड़ी में आपको सेफ्टी फीचर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा और साथ साथ जो फीचर्स है वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे रखे गए हैं। और ये जो आप हमारे सामने देख सकते हो जो कि आपका थर्ड बेस मॉडल है, जिसका कि एक्स शोरूम प्राइस मात्र 6,99,900 रुपया ही रखा गया है। और अभी आपको पता होगा कि फेस्टिव सीजन खत्म हो चुका है, उसके बावजूद भी इस गाड़ी में आपको डायरेक्ट कुछ ना कुछ कैश डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से बताने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का डिटेल्ड अराउंड रिव्यू देने वाला हूँ, क्या कुछ प्राइस पड़ जाता है, क्या कुछ ऑफर चल रहा है, साथ साथ इंटीरियर में आपको क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं और एक्सटीरियर में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाएगा, हर एक उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले इस गाड़ी का फ्रंट डिज़ाइन को देख पाओगे, बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। सबसे ऊपर में आप यहाँ पे देखोगे जिस जगह पे आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर का यूज़ देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको कुछ डिज़ाइन दिया गया है, बीचों बीच आपको टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है। और नीचे वाला ग्रिल आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में देखने को मिल जाएगा। टो करने के लिए आपको यहाँ पे जगह दिया गया है। फ्रंट में कोई भी आपको पार्किंग सेंसर नहीं देखने को मिलेंगे। हेडलाइट सेक्शन की ओर आओगे तो यहाँ पे आपको फुल्ली हेलोजन बल्ब के साथ आपको रिफ्लेक्टर लाइट दिया गया है। ऊपर में देखो जहाँ की आपको एक छोटा सा पायलट लैम्प देखने को मिलेंगे और जो इंडिकेटर दिया गया ये भी आपको हेलोजन बल्ब के साथ दिए गए हैं। कोई भी आपको DRL के ऑप्शन नहीं मिलेंगे और नीचे में आपको फॉग लैम्प लगाने के लिए आपको यहाँ पे जगह भी रखा गया है। और गाइस गाड़ी का आप यहाँ पे साइड प्रोफाइल देख पाओगे जो कि आपको लंबाई दिया गया है जो कि आपको 3827 mm के देखने को मिलेंगे। और जो आपको यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है जो कि आपको 187 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी देखने को मिलेगा। साइड का ये आप क्लाइडिंग देख सकते हो जो कि आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में ही देखने को मिल जाता है। और जो टायर दिया गया है इसमें जो कि इसमें आपको स्टील रिम देखने को मिलेंगे। टायर का साइज 185 70 R15 15 inches के साथ आपको स्टील रिम मिल जाएगा। फ्रंट में डिस्क मिलेंगे, पीछे में आपको ड्रम ब्रेक दिया गया है। अपोलो कंपनी के आपको टायर मिलेंगे। साइड क्लाइडिंग भी देखोगे जो कि आपको टोटली रफ ब्लैक कलर में दिया गया है। ORVM का सेक्शन आप यहाँ पे देखोगे matte black colour, white colour, यहाँ पे आपको इंडिकेटर मिल जाता है। इसे जो फोल्ड है वो आपको हाथ से करना पड़ेगा, बट जो एडजस्ट है वो आप इलेक्ट्रिकली कर सकते हो। यहाँ पे डोर हैंडल देखोगे बॉडी कलर में दिया गया है, कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेंगे। बी पिलर आपको टोटली ब्लैक कलर में दिया गया है। ऊपर में देखो कोई भी रूफ रेल्स तो नहीं मिलता है, बट पीछे में आपको यहाँ पे एंटीना का ऑप्शन मिल जाएगा। गाइस गाड़ी की आप टोटली रियर प्रोफाइल देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको अच्छा सा डिजाइन देखने को मिल जाएगा। सबसे ऊपर में देखो आपको यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लैम्प दिए गए, कोई भी आपको वाइपर, डिफोगर, वाशर की यूनिट आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगे। बीचों बीच आपको टाटा का लोगो, यहाँ पे आपको पंच का ब्रांडिंग मिल जाएगा। और नीचे वाला एक लाइटिंग देख सकते हो जो कि आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में दिए गए हैं। पीछे में आपको दो पार्किंग सेंसर मिल जाएगा। यहाँ पे आप दोनों साइड देख सकते हो रेड कलर के साथ आपको रिफ्लेक्टर मिलेंगे और यहाँ पे आपको रिवर्स लैम्प भी दिया गया है। टेल लाइट सेक्शन देखोगे जो कि आपको स्टॉप लैम्प दिया गया और आपको यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है। हर एक कुछ आपको यहाँ पे हेलोजन बल्ब के साथ मिल जाएगा। एक बार मैं इसका बूट स्पेस को चेकआउट कराऊं तो ये आप देख लो इसका बूट स्पेस 366 लीटर के इस गाड़ी में आपको बूट स्पेस दिए गए, अच्छा खासा आपको डिप देखने को मिलेगा। और अच्छी बात यह है कि इस बेस मॉडल में भी आपको यहाँ पे पार्सल ट्रे के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। दोनों साइड आपको यहाँ पे हुक भी दिया गया है, बट पीछे में आपको कोई भी लाइट नहीं देखने को मिलेगा। इसी के जस्ट नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको इसका स्पेयर व्हील भी देखने को मिलता है, जो कि वही आपको सेम साइज के देखने को मिलेंगे, स्टील रिम के साथ मिल जाएगा। और गाइज अभी आप देख सकते हो जो कि मैं इसके पीछे वाले सीट पे आ चुका हूँ। और सब कॉम्पैक्ट एसयूवी में प्रॉब्लम ये होता है कि जो अंदर का स्पेस है वो आपको कम मिलता है, बट इस वाले गाड़ी में आप देखोगे जो कि स्पेस का आपको कोई भी कमी नहीं होने वाला है। दोनों ही जो सीट है वो मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर चुका हूँ। लेग रूम देख लो, थाई सपोर्ट देख लो और आप यहाँ पे हेड रूम देख लो। इस Tata punch में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। एज सच आपको बैठने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। और जो सीट दिया गया है जो कि आपको डुअल टेक्सचर के साथ मिलता है, आपको टोटली फैब्रिक के साथ मिलेंगे। कुशन आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा। पीछे में आपको यहाँ पे 3 सीट बेल्ट देखने को मिल जाएंगे। बीचों बीच देखोगे कोई भी आपको आर्मरेस्ट तो नहीं दिए गए, और जो आपको हेडरेस्ट मिलता है जो कि आपको दोनों ही फिक्स देखने को मिलेगा। इधर आप देख लो पीछे में तो आपको कोई भी एसी वेंट नहीं दिया गया है, बट आपको यहाँ पे मोबाइल रखने के लिए अच्छा सा स्पेस मिल जाएगा। ड्राइवर साइड देख लो और कोई ड्राइवर साइड देख लो, कोई भी आपको यहाँ पे मैगजीन होल्डर भी नहीं मिलेंगे। बट जो दोनों ही आपको हेडरेस्ट मिलता है, जो कि ए वाला आपको हेडरेस्ट एडजस्टेबल देखने को मिलेगा। और गाइज यहाँ से आप इस गाड़ी का इंटीरियर देख सकते हो जो कि आपको अच्छा खासा प्रीमियम देखने को मिलेगा। देखोगे तो कि आपको डुअल टोन कलर का यूज़ दिया गया है। इधर आपको टोटली ग्रीन कलर के यूज़ मिलेंगे, हल्के से फेडेड कलर दिए गए और आपको ब्लैक कलर का यूज़ मिलेगा। कहीं भी आपको सॉफ्ट टच तो नहीं मिलेंगे, बट ये स्टीयरिंग दिया गया है जो कि आपको टिल्ट एडजस्टेबल के साथ मिलता है। यहाँ पे आपको लेदर रेप तो नहीं मिलता है, बट इधर आप देखो हल्के से आपको ग्रे कलर के यूज मिलेंगे। बीचों बीच आपको टाटा का लोगो और यहाँ पे आपको एयरबैग का ब्रांडिंग मिल जाएगा। और जो हॉर्न है जो कि आपको यहीं पे ही देखने को मिल जाता है। इधर आप देख लो जहाँ की आपको टेलीफोनिक का कंट्रोल मिल जाएगा और जो इसमें आपको म्यूजिक प्लेयर दिया गया उसके लिए आपको यहाँ पे कंट्रोल दिया गया है। कॉल एक्सेप्ट कर सकते हैं, वॉइस कमांड का भी ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा। कोई भी क्रूज कंट्रोल नहीं दिए गए। इधर आप देखो लो जो कि आपको हेडलाइट के कंट्रोल मिल जाएंगे और इधर आपको वाइपर के कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पे देखो जो कि आपको छोटा सा म्यूजिक प्लेयर के लिए आपको डिस्प्ले दिया गया है, जहाँ कि आप FM उफएम चला सकते हो। साथ साथ अपने मोबाइल को भी इजीली यहाँ से आप कनेक्ट कर पाओगे ऑक्स के थ्रू, चाहे आप ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर पाओगे। क्या आपका डिजिटल में क्लॉक है वो आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। एसी वेंट आपको यहाँ पे दिया गया, बीचों बीच आपको हजार लाइट के बटन दिए गए। यहाँ पे देखो जहाँ की आपको कुछ फिजिकल्स बटन भी दिए गए। मैनुअल में आपको यहाँ पे एसी मिल जाएगा। नीचे में देखो जहाँ की आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। 12 वोल्ट का आपको यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है। इधर आपको कुछ डमी बटन मिलेंगे और यहाँ पे आपको डीप सा स्पेस मिल जाएगा जहाँ की आप अच्छा खासा सामान को रख पाओगे। 5 गियर का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा और इसी में आपको रिवर्स गियर भी लगने वाला है। हैंड ब्रेक आपको यहाँ पे मिलेंगे। नीचे में आपको 2 कप होल्डर, यहाँ पे भी आपको बहुत सारा स्पेस मिल जाता है और इस जगह पे आप एक्स्ट्रा 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट लगा सकते हो, उसके लिए आपको यहाँ पे जगह भी छोड़ा गया है। इधर आप ग्लव बॉक्स की ओर आओगे तो यहाँ पे आपको डिसेंट सा स्पेस मिलता है, 2 फ्लोर में मिलता है। कोई भी कूलिंग सिस्टम और लाइट के ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे। को ड्राइवर साइड आओगे तो आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर भी मिल जाएगा। बीचों बीच में आप यहाँ पे देखो जहाँ की एक आपको हेलोजन बल्ब्स मिलेंगे। IRVM दिया गया जो कि आपको मैनुअली एडजस्टेबल के साथ दिया गया है। और ड्राइवर साइड आओगे जहाँ की आपको टिकट होल्डर भी मिल जाता है।
और गाइज MID आप यहाँ पे देख पाओगे जो कि आपको सेमी डिजिटल में देखने को मिलेगा। बीचों बीच देखो आपको यहाँ पे स्पीडोमीटर शो कर रहा है, इधर आपको फ्यूल गेज मिल जाएगा, टेम्परेचर ऊपर में मिल जाएगा और उधर आपको टैकोमीटर दिए गए हैं। काफ़ी कुछ आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं, डिजिटल में क्लॉक मिल जाएगा। नीचे देखो जो कि आपको एवरेज माइलेज क्या दे रही गाड़ी वो आपको बताने वाली, इंस्टेंटेनियस फ्यूल इकोनॉमी क्या है वो भी मिल जाएगा। और आपको वहाँ पे ट्रिप 1 शो कर रहा है। और यहाँ पे आपको दो बटन मिलते हैं, इस वाले बटन को जब दबाओगे तो आप यहाँ पे देखो जो कि आपको ट्रिप बी मिल जाता है और ट्रिप बी में क्या माइलेज दे रही है वो आपको बताने वाली है। यहाँ पे देख लो जहाँ की आपको ओडोमीटर मिल जाएगा और यहाँ पे आपको डिस्टेंस टू एम्पटी के भी फीचर्स दिए गए हैं और ये आपको यहाँ पे टेम्परेचर शो कर रहा है। एवरेज स्पीड जो है वो भी आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। फ्यूल का जो कंजप्शन है वो आपको यहाँ पे दिखा देता है। तो इतना कुछ आपको यहाँ पे फीचर्स मिलेंगे, बहुत ही ज़्यादा आपको बेसिक सा यहाँ पे आपको MID देखने को मिल जाएगा। तो गाइज ये कुछ रहा इस गाड़ी के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। इंटीरियर और एक्सटीरियर में आपको जो जो फीचर्स दिए गए थे वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया। अब इसके इंजन के बारे में बात करें तो इसमें भी आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलेगा। डीजल की इसमें आपको ऑप्शन नहीं देखने को मिलेंगे, जो कि आपको 87 PS का पावर और आपको 115 न्यूटन मीटर का ये गाड़ी आपको टॉर्क भी देने वाली है। माइलेज अप्रॉक्स आप देखा जाए तो 14 से 15, 18 तक का भी आप माइलेज आराम से निकाल पाओगे। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप गाड़ी को कितने अच्छे से चलाते हो। टोटल आपको 3 सिलेंडर इस गाड़ी में आपको देखने को मिलेगा। और जो एक्स शोरूम प्राइस रखा गया इस गाड़ी का, जो कि आपको मैंने पहले ही बताया, 6,99,900 रुपया रखा गया है। और जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है हमारे नियर सिटी शोरूम रांची पे राइजिंग मोटर्स पे, जो कि आपको लगभग 7,90,000 के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। शोरूम का जो भी डिटेल है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इसके ऑफर के बारे में बात करें तो फिलहाल इस गाड़ी में आपको 20,000 रुपये का डायरेक्ट आपको कैश डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा डील है। जो कि मैंने आपको इसका थर्ड जो बेस मॉडल है उसका मैंने आपको प्राइस बताया हुआ है। तो मैंने कहा जिस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे इसके डिटेल्ड रूप में वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। कंफ्यूजन होता है आपको सब कमेंट करके पूछ सकते हो और साथ साथ आप मैं Instagram पे भी फॉलो कर पाओगे। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, thanks for watching.